हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये देखिए आपके सामने हम फिर से एक वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो का लाने का मकसद ये है कि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये बताना चाहते हैं कि अगर आपकी भैंस हीट में आती है और किसी भी प्रकार का कोई लक्षण नहीं आता है तो आप फिर भी एक लक्षण को देखकर आप पता कर लोगे कि आपकी भैंस हीट में आई है या नहीं आई है। तो वो कौन सा लक्षण है वो बताने से पहले हम आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर हम पशुपालन से जुड़े लगातार आपसे एक से बेहतर एक वीडियो लेकर आते रहते हैं जो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा आपके पशुपालन के क्षेत्र में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम जानने का प्रयास करेंगे कि वो कौन सा लक्षण है जिसे देखकर हम बता देंगे कि हमारी भैंस हिट में है या नहीं है। तो आपके सामने एक भैंस है और इसको आप गौर से देखिए तो ये पेशाब के रास्ता से लगातार पेशाब कर रही है, बूंद बाई बूंद, कभी-कभी ज़्यादा मात्रा में तो कभी कम मात्रा में, पर लगातार पेशाब कर रही है। और इसके मूत्र मार्ग के अंदर बिल्कुल लाल गुलाबी टाइप का कलर इस पर आप देख रहे हैं। तो ऐसा इसलिए होता है कि जब हीट के दौरान में एस्ट्रोजन का लेवल ब्लड में बढ़ता है तो पूरे जेनाइटल ऑर्गन जो भी हैं वो सारे एक्टिव हो जाते हैं, उनमें ब्लड सप्लाई बढ़ जाता है, जिसके वजह से ये लाल दिखाई पड़ता है। और ये सिर्फ हीट के दौरान में ही होता है। आप देखिए लगातार पेशाब कर रही है और इसका पूरा वल्वा लिप्स मूत्र मार्ग लाल हो गया है। इससे ये कंफर्म होता है कि ये भैंस हीट में है और अब यहाँ से इसकी सीमन करी जाएगी या फिर भैंसे से क्रॉस किया जाएगा। तो साथियों ये बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी थी जो हमने आप सबों के बीच में रखा है। I hope ये आप सभी को अच्छा लगे, क्योंकि ये बहुत ही भैंस में ज़्यादातर समस्या यही होता है कि किसान भाई को पता ही नहीं चलता कि भैंस हीट में आई है या नहीं आई है। तो इस लक्षण से आप गारंटी पता कर लोगे कि आपकी भैंस हीट में है या नहीं है। तो साथियों हमें दीजिए इजाज़त, thank you.